हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में अगर हम ला, लास्ट वीडियो की बात करें तो मैंने लास्ट वीडियो में एक वीडियो मैंने दी थी यूज ऑफ केप्ट ऑन का पूरा रिवीजन। ओके, तो थोड़ा टाइम नहीं था तो इसलिए मैंने उसको मैंने डाल दिया था रिवीजन के लिए। ओके, तो अगर हम आज की स्टूडेंट बात करें तो आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ यू जो टेन मीनिंग्स मैंने लिख रखी हैं पहले से, मैं इनको डिस्कस करने वाला हूँ वन बाय वन करके। तो इसके लिए वीडियो को सब लोग लाइक कर दीजिए और जो भी बच्चे पहली बार आए चैनल को चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन साथ में जरूर प्रेस कर लीजिएगा। फिर हम स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। ओके, और देखते हैं हमारी कौन सी टेन मीनिंग्स है जो आप लोगों के लिए आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। शेयर कर देना, ओके, वीडियो को लाइक करना और मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। ओके, यस, एकदम क्लियर है, करेक्ट है। ओके, चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ आज की इस वीडियो को और देखते हैं। You know Hindi में ना पीक, पी ई ए के, क्या है मीनिंग इसकी, बोलिए मेरे साथ, पीक, पी ई ए के। तो पीक मीन्स क्या होता है स्टूडेंट? पीक मीन्स होता है चोटी पर पहुंचना। चोटी पर का पहुंचना मतलब इसका ये होता है जैसे पहाड़ है तो उस पर क्या है सबसे ऊपर, चोटी का मतलब है ऊपर पहुंचना। ओके, सबसे लास्ट में पहुंचना, ऊपर सबसे। ओके, चोटी यही होता है, चोटी पर पहुंचना। क्लियर हुआ? तो कह सकते हो इसको इंग्लिश में you should go, you should peaking, तुम्हें क्या है चोटी पर पहुंचना चाहिए। ओके, बहुत क्लियर, बहुत मतलब easy. Okay, you should peaking, तुम्हें क्या है चोटी पर पहुंचना चाहिए, क्योंकि चोटी पर पहुंचना पूरी क्या है वर्ब दे रखी है पीक, पीक मीन्स चोटी पर पहुंचना। तो ऐसे ही कह सकते हो। वैसे तो पीक मीन्स चोटी पर पहुंचना अगर जो ना होता तो यहाँ पर हम क्या रीच करते, क्या करते, रीच मीन्स पहुंचना करते, बट यहाँ पर वर्ब पूरी दे रखी है पीक, पीक मीन्स होता है चोटी पर पहुंचना। तो सिंपली इसको कुछ भी नहीं कहना, कहना है यू शुड पीकिंग, तुम्हें क्या है चोटी पर पहुंचना चाहिए। ओके, क्लियर है, ये मीनिंग क्लियर हुई एकदम। चलिए नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं। You know Hindi meaning of squad, S Q U A D E, क्या मीनिंग है स्टूडेंट मेरे साथ बोलिए, squad, S Q U A D E, squad means होता है दल या टुकड़ी। दल का मतलब होता है जैसे किसी का भी चीज का दल, या कह सकते हो टुकड़ी। टुकड़ी का मतलब समझ रहे हो, किसी भी जैसे पार्ट है कोई ढेर सारा, ठीक है। तो मान लीजिए ये हमारा क्या है रूम है, ठीक है, तो इसमें मतलब टुकड़ी का मतलब है एक भाग, एक भाग, यही हुआ टुकड़ी। ओके, क्लियर हुई ना। तो कोई सा हम एक पार्ट ले लें छोटा सा, तो हमारा क्या है वो टुकड़ी हो गया सिंपली। तो कह सकते हो this room is like a squad, या क्या है टुकड़ी की तरह, या क्या कमरा एक टुकड़ी की तरह, this room is like squad, यह एक, यह कमरा क्या है एक टुकड़ी की तरह या टुकड़ी के समान है। क्लियर हुआ गाइस?
एकदम कोई दिक्कत तो नहीं है? अगर कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर देना। ओके, चलिए नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं हम लोग क्या है। You know hindi meaning violent, V I O L E N T, क्या है मीनिंग बोलिए मेरे साथ, violent, V I O L E N T, violent means होता है हिंसात्मक। हिंसात्मक, हिंसात्मक का मतलब समझ रहे हो आप लोग? हिंसात्मक का मतलब होता है ईमानदार और सच्चाई, सच्चाई और ईमानदारी के साथ बोलना। जस्ट वन मिनट, थोड़ा लाइट चली गई, मैं एक बार। तो चलिए स्टूडेंट, हम कहाँ पर चल रहे थे, हमारा टॉपिक क्या चल रहा था, मीनिंग। ओके, तो मैं यहाँ पर था वायलेंट, वायलेंट मीन्स हिंसात्मक, यहाँ पर था तो लाइट थोड़ा चली गई थी तो मैंने अभी ऑन किया है। ओके, तो हिंसात्मक का मतलब सच्चाई और ईमानदारी, उसका मतलब क्या होता है, हिंसात्मक। क्लियर हुआ ना हिंदी में, हिंसात्मक। तो वो कह सकते हो गांधी जी क्या है, एक हिंसात्मक और क्या हिंसात्मक व्यक्ति थे, तो कह सकते हो, या कह सकते हो गांधी जी हिंसात्मक के रास्ते पर चलते थे, तो कह सकते हो गांधी, महात्मा गांधी ऑलवेज, ऑलवेज क्या है, चलते थे, मतलब Mahatma Gandhi is a violent person, Mahatma Gandhi क्या है, एक हिंसात्मक व्यक्ति थे। क्लियर हुई गाइस? चलिए next meaning, you know hindi meaning of swelling, S W double L I S W E double L I N G, meaning क्या है, फिर मैं बोल रहा हूँ, लिखिए S W E double L I N G, swelling. Swelling में होता है स्टूडेंट्स सूजन, you know सूजन जो शरीर में आ जाती है, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, स्वेलिंग। क्या बोलते हैं, स्वेलिंग। स्वेलिंग में होता है सूजन। क्लियर हुआ? तो कह सकते हो in his body there is, there is मायने क्या, स्वेलिंग। क्या कह सकते हो, उसकी बॉडी में क्या, उसके शरीर में क्या बहुत सूजन है। ओके, सिंपली बोल सकते हो ना। क्लियर हुई? चलिए नेक्स्ट मीनिंग हम लोग देखते हैं। You know suffocated, क्या है इसका प्रोनाउंसिएशन, इसका उच्चारण क्या है स्टूडेंट, सफोकेटेड। बोलिए मेरे साथ, सफोकेटेड। सफोकेटेड मीन्स होता है स्टूडेंट उमस भरा। उमस भरा का मतलब समझ रहे हैं, जैसे ढेर सारी जब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, पड़ती है ना, जब गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो उसको उसमें बोलते हैं हम लोग उमस भरी गर्मी, उसमें उमस भरा गर्मी उसमें बोलते हैं ना। तो कह सकते हो द, कह सकते हो, जैसे बोल सकते हो उसको हिंदी में, आज क्या है, गर्मी उमस भरी है, तो कह सकते हो टुडे, हाँ कह सकते हो it is hot suffocated today, it is hot suffocated today. इसका मतलब क्या हुआ हिंदी में, आज क्या है, गर्मी उमस भरी है। क्लियर हुई ना? बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग चल रही है, वीडियो को लास्ट तक देखिए एकदम ध्यान से। You know hindi meaning cry the, cry for the moon, C R Y cry, F O R for, T H E the, M double O N, cry for the moon. Cry for the moon means student होता है असंभव कार्य को करना। क्या होता है स्टूडेंट, असंभव कार्य को करना। अब आप लोग असंभव कार्य का मतलब समझ रहे हैं, जो काम हमसे हो ना सके, जो हम काम क्या कर ना सके, लेकिन क्या हम करेंगे, क्या हुआ, असंभव हुआ। ठीक, ठीक है, क्लियर हुई गाइस?
असंभव कार्य का मतलब है जो हम कर ना सकें। तो कह सकते हो तुम्हें क्या है, असंभव कार्य को ही करना चाहिए ताकि तुम क्या है आगे बहुत जल्द से जल्द आगे बढ़ सको, और जल्दी से जल्दी आगे बढ़ सको, तुम्हें तुम्हारी क्या है मंजिल, तुम्हें तुम्हारा मुकाम मिले। ओके, तो कह सकते हो यू शुड डू असंभव कार्य को करना, पूरी वर्ब ये भी है, पूरी वर्ब दे रखी है, cry for the moon means असंभव कार्य को करना, पूरी मीनिंग दे रखी है। तो कह सकते हो you should cry for the moon, तुम्हें क्या है असंभव कार्य को करना चाहिए, you should cry for the moon. Clear हुई गाइस? एकदम कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ तक, अभी कोई दिक्कत तो नहीं है? हो तो बोल दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। चलिए next meaning, you know Hindi में ना प्रसाद, प्रसाद जो होती है, प्रसाद की English में क्या बोलते हैं? प्रसाद जो होता है जो हम लोग चढ़ाने जाते हैं तो English में उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं स्टूडेंट? ध्यान से देखिए, you know Hindi में ना कॉन्सिक्रेटेड फूड, कॉन्सिक्रेटेड फूड क्या बोलेंगे प्रसाद को? कॉन्सिक्रेटेड फूड। देखिए मीनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए चल रही, तो इसके लिए सब लोगों को यही आप लोगों का बनता है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर भी कर दीजिए साथ में। Okay, you know Hindi में ना कॉन्सिक्रेटेड फूड मैंने क्या बताया प्रसाद, तो इसकी मीनिंग क्या है एक बार स्टूडेंट देख लेते हैं। You know C O N S E C R A T E D consecrated food, F double O D, क्या है मीनिंग एक बार मैं फिर से बोल रहा हूँ, देखिए C O N S E C R A T E D consecrated food means होता है प्रसाद। तो कह सकते हो तुम्हें क्या है, तुमने क्या है प्रसाद खाया, you had eaten the consecrated food, तुमने क्या है प्रसाद खाया। क्लियर हुई ना गाइस? एकदम क्लियर है, अभी तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इतनी मैंने डिस्कस की मीनिंग वन बाय वन करके। चलिए नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं, और दो से तीन बची हुई है। ओके, you know Hindi में ना प्रोमिनेंट, क्या है स्टूडेंट मीनिंग? प्रोमिनेंट, बोलिए मेरे साथ prominent, P R O M I N E N T, prominent means होता है वेल नोन। अब वेल नोन का मतलब क्या होता है? अच्छे से जानना, यहाँ पर लिख सकते हो अच्छे से। थोड़ा टाइम नहीं था इसलिए मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो लॉन्ग ना हो, इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा अच्छे से बता दिया, बता देता हूँ। Okay, you know prominent meaning क्या है इसकी? P R O M I N E N T, क्या है meaning? P R O M I N E N T, prominent means होता है वेल नोन। वेल नोन का हिंदी में क्या मतलब होता है? किसी को क्या है एकदम अच्छे से जानना, उसके बारे में हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो, तो क्या कह सकते हैं? वेल नोन, अच्छे से जानना। तो कह सकते हो you should prominent your father, तुम्हें क्या है तुम्हारे पिता को क्या है अच्छे से जानना चाहिए, तुम्हें तुम्हारे पिता के बारे में क्या है अच्छे से जानना चाहिए। You should prominent about your father. Clear हुई? चलिए नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं। You know Hindi meaning of apprise, क्या है meaning? Apprise, A double P R I S E, apprise. Apprise means होता है बताना, कह सकते हो टेल या सलाह देना कह सकते हो, टू एडवाइज। ओके, तो अप्राइज क्या कह सकते हो? You should apprise to your small brother, या कह सकते हो you should apprise your younger brother, या कह सकते हो you should apprise your younger brother for everything. Okay, क्या है तुम्हें छो, तुम्हारे छोटे भाई को क्या सलाह देनी चाहिए या उसको बताना चाहिए हर एक चीज़ के बारे में। ये मैंने English में ट्रांसलेट करके बताया अभी आप लोगों को। फिर मैं बता रहा हूँ you should apprise your younger brother to everything. तुम्हें अपने भाई को क्या है सभी चीज़ों के बारे में बताना चाहिए, सभी चीज़ों के बारे में सलाह देना चाहिए। ओके, जिससे वो क्या है तुम्हारी तरह आगे वो भी बढ़ सके, सबको बताना चाहिए। ओके, यहाँ तक अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे बता सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में। ओके, अगर नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। You know Hindi meaning of consolate, क्या है meaning? C O N S O L A T E. क्या है meaning? C O N S O L A T E, consolate. इसका उच्चारण क्या है? कॉन्सोलेट। कॉन्सोलेट में होता है सांत्वना देना। सांत्वना देना का अर्थ क्या होता है? किसी को मिट्टी देना। तो उसको कह सकते हो you should consolate your, कह सकते हो you should consolate to the dead body कह सकते हो। ओके, तुम्हें क्या है डेड बॉडी को क्या है एक्सपायर, एक्सपायर पर्सन को क्या है कॉन्सुलेट देना चाहिए, सांत्वना देना चाहिए, जिसको क्या है सांत्वना देते हैं जब जाते हैं वहाँ पे। ठीक है, तो स्टूडेंट आज की ये वीडियो कैसे लगी आप लोग सब लोग कमेंट सेक्शन में सब लोग कमेंट करके बताना। अगर, आ, और अगर मैंने ये टेन मीनिंग्स जो बताई इसमें अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हो। ओके, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ओके, नए topic के साथ। तो वीडियो देखने के लिए thanks, thank you. Okay, thank you.